नवरात्र शुरू होते ही पूरे देश भर में रामलीलाओं का मंचन किया जाता है। इस वक्त मैं पंचकुला के पीरमुच्छला में मौजूद हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी रामलीला की तैयारी की जा रही है, लेकिन फिर भी ये रामलीला अलग है, खास है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि तमाम जो रामलीला के करेक्टर्स है यानी कि पात्र है, वो सभी जो रोल है वो महिलाएं कर रही है। ये दूसरी साल है जहां पर ये तमाम जो महिलाएं हैं वो इन करेक्टर्स को कर रही है। किस तरह का इनका अनुभव रहा है, कितनी ये तैयारी करती हैं और क्या समाज इन्हें वैसे ही देखता है, ज़्यादा बात करने के लिए इन तमाम लोगों से बातचीत करते हैं। आ, सबसे पहले तो मैम, अगर हम बात करें रामलीलाओं की, तो रामलीला का जो जब भी मंचन किया जाता है तो उसमें हमेशा देखते हैं कि पुरुष प्रधान होते हैं, ज़्यादातर जो रोल हैं, मैक्सिमम रोल है वो मेल करते हैं, लेकिन ये अलग है रामलीला, इसमें महिलाएं रोल कर रही है।
देखिए, पुरुषों को संभालने वाली भी महिला ही होती है, जन्म देने वाली भी महिला ही होती है, तो वो पुरुष का रोल अदा क्यों नहीं कर सकती?
हम्म
जब सीता माता का रोल जो है वो एक आदमी, एक पुरुष निभाता है, तो क्यों नहीं एक महिला राम जी का रोल निभा सकती?
हम्म
एक महिला ने ही राम जी को जन्म दिया था ना, तो फिर।
अ, अगर हम इन रोल की बात करें, आप कौन सा रोल निभा रही हैं और थोड़ा एक डायलॉग हो जाए।
श्योर, मेरे काफ़ी सारे रोल्स हैं। सबसे पहला रोल जो है मेरा वो नारद मुनि जी का है। उनके रोल में से एक दो पंक्तियां जो हैं वो सुनाती हूँ मैं आपको। नारायण नारायण, प्रभु मैं आपसे एक शुभ समाचार कहने आया हूँ। मैंने मैंने कामदेव को जीत लिया प्रभु, मैंने मैंने कामदेव को जीता प्रभु। इसके अलावा कुछ और रोल्स भी हैं, जैसे स्वरूपनखा, बाली, मंथरा, मेघनाथ। सबके सुनाने जाऊंगी तो सारा टाइम इसी में निकल जाएगा।
ठीक है, चलो कुछ और आ, लोग हैं उनसे भी बात कर लेते हैं। आ, मैम, जानना चाहेंगे कितना अलग, कितना खास ये रोल आपके लिए है?
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता अरोरा है। मैं मातृभाषा की कवि हूँ और ये रोल पिछले साल से मैं निभा रही हूँ। इस बार केकई का रोल ऐड हुआ है, पिछली बार सिर्फ मैंने सुग्रीव का रोल निभाया था। तो डे बाय डे हम पॉलिश होते जा रहे हैं। और एक बात मैं कहना चाहूँगी, महिलाएं कुछ भी कर सकती हैं। अब कवि हूँ तो कविता सुनाकर, चंद लाइनें सुनाकर बताऊँगी। मैं हार हूँ, मैं श्रृंगार हूँ, मैं पिया के मन का प्यार हूँ। सम्मान दोगे तो सत्कार हूँ, प्रेम दोगे तो खुशियों का संसार हूँ। अगर मुझे छेड़ोगे तो मैं अंगार हूँ, मैं दो धारी तलवार हूँ। पिता के घर में बेटी हूँ, ससुराल में बहू हूँ, अपने बच्चों की माँ भी हूँ। दो कुलों को जो तार दे ऐसा चमकता अलंकार हूँ, लेकिन मंच पर हूँ तो केवल कलाकार हूँ, केवल कलाकार हूँ।
बहुत खूब, बहुत खूब। तो आप इनकी आंखों में उस चमक को महसूस कर सकते हैं कि जब ये तमाम जो कैरेक्टर्स हैं, पात्र हैं, मंचन करते हैं तो उस समय यहाँ पर किस तरह की, अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर जो चीज़ें हैं बहुत ही अलग होती है। कुछ और लोग हमारे साथ, उनसे भी बात कर लेते हैं, लेकिन एक और खासियत मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो तीन पीढ़ी हैं, वो तीनों पीढ़ियां हैं वो एक साथ काम कर रही हैं। सबसे पहले उनके साथ भी आपका मुलाकात करवा दूं। ये तीनों पीढ़ी हैं और ख़ास तौर पे अगर मैं बात करूं तो सबसे बुजुर्ग ये महिला है जो ये रामलीला का जो कैरेक्टर है वो कर रही हैं। आ, अगर मैं जानना चाहूँ आप कौन कौन से रोल कर रही हैं और कितना अलग है और कैसे प्रेरणा मिली आपको?
सबसे अलग रोल है वैसे तो अगस्त मुनि का है, थोड़ा मुश्किल गया था मेरे को शांत रहना और ढंग से निभाना। और सबसे अच्छा मज़ेदार रोल मुझे जब राम जन्म लिए हैं तो मुझे डांस का रोल अच्छा लगता है।
अच्छा, तो एक बार डांस करके दिखा दीजिए ज़रा अपने दर्शकों को।
वैसे ओके।
हाँ,
अवध में राम जन्म लियो, अवध में राम जन्म लियो।
बहुत खूब, बहुत खूब। आ, आपके हाथ में जिस तरह से मैं गदा देख रहा हूँ तो हनुमान का रोल आप निभा रही हैं।
जय श्री राम।
जय श्री राम।
मेरा नाम आभा शुक्ला है और मैं पी जी टी केमिस्ट्री teacher हूँ।
हाँ, अच्छा,
पर यहाँ पे मैं हनुमान जी का और दशरथ जी का, परशुराम का और राजा इंद्र का भूमिका निभा रही हूँ।
ठीक है। आ, मुझे एक चीज़ बताइए, जब हम इन तमाम कैरेक्टर्स को देखते हैं, इन रोल्स को देखते हैं, तो ज़्यादातर जो रोल्स हैं वो पुरुषों ने निभा रखे हैं। मुझे एक चीज़ बताइए, क्या समाज जब आप मंचन करते हैं तो लोग एक्सेप्ट कैसे करते हैं, किस तरह का रिस्पॉन्स आता है?
जब जैसे कि उन्होंने कहा कि सीता माता का रोल जब एक पुरुष निभाता है तो एक्सेप्ट करते हैं ना, आज तक सालों साल तक हम एक्सेप्ट करते आए हैं।
हाँ हाँ हाँ
तो वही जब हम हनुमान जी का रोल निभाएंगे तो जब पूरी शिद्दत के साथ हम वो काम कर रहे हैं तो क्यों नहीं एक्सेप्ट करेंगे। जब हनुमान जी ने चाहा तो ये हो, हो रहा है, ये मंचन हो रहा है, ये सारा कुछ हो रहा है, तो उनके आशीर्वाद से सब कुछ सही रहता है।
हाँ, ठीक है। आ, जड़ों से जुड़ो, आप रावण का रोल निभा रही हैं, आपको लगता है कि इस तरह से कहीं ना कहीं हम अपने धर्म के साथ, अपनी जड़ों के साथ जुड़ पा रहे हैं?
बिल्कुल जुड़ पा रहे हैं। हम अपना धर्म से भी जुड़ रहे हैं और हम सनातन धर्म जो हमारा पहले से जो हमें ज्ञान देता है, जिससे हमें बहुत सारा कुछ सीखने को मिलता है और अब हमारे थ्रू हमारे बच्चों को भी सीखने के लिए मिल रहा है।
हम्म हम्म
बच्चों को नहीं पता हुआ कि श्री रामचंद्र जी कौन हैं, लक्ष्मण जी कौन हैं, रावण कौन थे, क्या थे, उनका क्या पीछे मतलब क्या रहा है, तो वो हमारे बच्चों को हमारे थ्रू पता चल रहा है।
हम्म। एक डायलॉग हो जाए जल्दी से, डायलॉग।
इसमें मैं एक डायलॉग बताऊंगी जब ब्रह्मा जी को उनसे वरदान मिला था अजर अमर होने का। मैं रावण, मैं अब सर्वशक्तिमान हो गया हूँ, मैं भगवान का भगवान हो गया हूँ। अब ब्रह्मा, विष्णु, महेश भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, कुछ भी नहीं। <laughs>
बिल्कुल, तो आप देख सकते हैं कि तमाम जो ये महिलाएं हैं बिल्कुल अपने पात्रों में पूरी तरह से रम गई है। और कुछ और मैं आपको पात्रों से मिलवाना चाहता हूं। आप अंगद का रोल कर रहे हैं?
जी हाँ।
हाँ, एक बार एक आपका छोटा सा डायलॉग हो जाए।
हम उनके भेजे आए हैं जो स्वामी भूमंडल का है। आगे से हटे प्रणाम करे, क्या तेरा हम पे कर्जा है। हम बाली राज के बालक हैं जो अपने ही बल में पूरा था। तू क्या तेरे रावण को छह मास खाक में दाबा था। करता है बेढंगी बात उससे जो दूत राम रघुवर का है। नादान आंखें खोल के देख, अंगद से आज सामना है।
बहुत खूब, बहुत खूब। जो इस तमाम जो ये कैरेक्टर है, जो उनका मंचन करें, उनके डायरेक्टर हैं, उनकी माता जी भी हमारे साथ, उनसे भी बात कर लेते हैं। आप इन तमाम कैरेक्टर्स को देखते हैं, तमाम महिलाएं, कैसा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है जी। इस ज़माने में जब पहले ज़माने के मर्दों ने अपनी पहुंच बनाई हुई थी, लेडीज़ को पीछे पीछे रहना पड़ता था हमें। आज ये मेरी सब बेटियां हैं, जब ये आगे आती हैं तो बहुत खुशी होती है।
अच्छा, आपको लग रहा है समाज बदल रहा है, बदलाव की तरफ जा रहा है?
हाँ, क्या बदल रहा है, बदल गया है और बदलेगा।
अच्छा,
हाँ जी, बहुत बदलेगा अभी।
बहुत खूब।
क्या।
तो देखिए, अगर हम कैरेक्टर्स की बात करें, तमाम जो जितने भी यहाँ पर कलाकार हैं, सब में बहुत ज़्यादा टैलेंट भरा हुआ है, लेकिन थोड़ी सी समय की भी कमी है। लेकिन फिलहाल अगर हम बात करें, बहुत ही अलग, बहुत ही खास ये रामलीला है जिसकी तैयारी इस वक्त की जा रही है। जैसे ही नवरात्रों की शुरुआत होगी, उसके बाद ये तमाम जो महिलाएं हैं, लगभग पैंतीस ये महिलाएं हैं जो अलग-अलग पात्रों में नजर आएगी और आठ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक है रामलीला का जो मंचन है वो किया जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट गिरीश दुर्गापाल के साथ ललित शर्मा, पीर मुशल्ला, पंचकुला।